दोस्तों, आज दिखाएंगे हम आपको सिंगल केज की प्रोग्रेस। जी हाँ, जो सिंगल केज में एक जोड़ा छोड़ा था मैंने और काफ़ी दिन हो गए जो वीडियो बनाया था और बस जोड़ा छोड़ा था, मटकी लगाई थी और वीडियो बना के मैंने दिखाया था आपको, बस मटकी लगाई थी। उसके बाद फिर मैंने अभी तक कुछ भी नहीं दिखाया उसके बारे में। कई लोग भाई मुझसे पूछ रहे थे, कमेंट कर रहे थे कि उसके बारे में बताओ, तो बताना भी ज़रूरी था और अपडेट आज मैं आपको दूंगा दोस्तों। आज देखिएगा आप, बड़ी दिलचस्प वीडियो होने वाला है और उससे एक सीख भी मिलेगी कि दुकान से पेयर लाके छोड़ा जाए तो क्या होता है। एक पेयर आपके सामने एक पेयर लाया था मैं दुकान से और मैंने बताया था कि दुकान से लाया हूँ और इसमें मैंने छोड़ दिया था। ये देखिए, यही है वो केज दोस्तों। आमतौर पे ऐसे मैं थोड़ा सा ढाक के रखता हूँ एक तरफ से ताकि बर्ड्स को शर्म नहीं आए। अब केज को हम ले आए इधर, इधर ले आए दोस्तों, इधर लेके आ गए हैं। अब हम क्या करेंगे कि देखेंगे कि इसमें क्या हो रहा है, क्योंकि मैंने तो देख लिया इसलिए मुझे मालूम है कि क्या हो रहा है। एक बार इसमें अंडे इनफर्टाइल थे दोस्तों, अंडे फर्टाइल नहीं थे, ख़राब हो गए थे एक बार अंडे, पांच अंडे थे। और अब इसने दोबारा अंडे दिए हैं, इस मादा ने दोबारा अंडे दिए हैं इसने, तो अब छः सात अंडे हैं। अभी मैंने गिने भी नहीं थे कि कितने अंडे हैं, लेकिन ऐसा लग रहा था कि पाँच या छः अंडे हैं। तो अभी आपके सामने ही, आपके सामने ही केज के अंदर हाथ डाल के, मटकी के अंदर हाथ डाल के अंडे निकाल के मैं आपको दिखाऊंगा। और अंडे हम चेक भी करेंगे कि फर्टाइल हुए हैं कि नहीं हुए हैं, क्योंकि सात आठ दिन में अंडे फर्टाइल हो जाते हैं। अब सात आठ दिन छोड़ दीजिए आप, दस, कम से कम दस दिन में आप चेक कीजिए, क्योंकि अगर सात दिन में नहीं भी हुए हों तो दस बारह दिन में हो जाएंगे। तो इसको इतने दिन हो गए। तो देखिए अब हम देखते हैं अंडों को, और अंडों को मैं ये भी बताऊंगा आपको कि अंडे कैसे देखते हैं कि अंडे फर्टाइल हैं या नहीं है। अब उससे ये फ़ायदा होता है दोस्तों कि जैसे मान लीजिए अंडे फर्टाइल नहीं है, तो आपने जैसे दस दिन में अंडे देख लिए और फर्टाइल नहीं है तो उठा के फेंक दीजिए आप, क्योंकि अगर मादा आपकी एक महीने तक बैठी रहेगी, यानी पच्चीस दिन तक तो आप वेट करेंगे ही, सत्ताईस दिन तक, वैसे बाईस दिन में बच्चे निकल आते हैं पूरे। और देखिए आप, जोड़ा दोस्तों बड़ा शानदार था, बड़ा मुझे पसंद था जोड़ा, और काफ़ी बड़े बड़े थे ये बजरी, आपको दिख रहे होंगे दोनों के दोनों नर मादा, नीचे मादा बैठी ऊपर नर है, और काफ़ी खूबसूरत पसंद का जोड़ा था। तो मार्केट से लाया था मैंने। और ये देखिए दोस्तों, ये अंडे अब हम चेक कर रहे हैं। मोबाइल की लाइट जला लीजिए या कोई सी भी आपके पास इस टाइप की लाइट हो, तो अंडों को इस तरह से चेक करना है, आपको देखना है कि इसके अंदर फर्टिलिटी है कि नहीं है। फर्टिलिटी कैसे पता चलती है? अगर अंडा पीला दिख रहा है, रोशन हो गया पूरा इधर से उधर, जैसे अभी पहला वाला अंडा था वो ख़राब था, और इस तरह से देखिए दोस्तों, इसमें भी लाल लकीरें दिख रही हैं। अभी मैं थोड़ा सा मोबाइल की लाइट जल रही है तो मैं उसे बुझा के दिखाऊंगा आपको, तो आपको दिखेगा क्लियर, आपको दिखेगा, काफ़ी कुछ दिख जाएगा। ये देखिए अंडे में आपको थोड़ा सा लाल लाल सा दिख रहा होगा दोस्तों, जैसे कि नसें होती हैं लाल लाल, जैसे कि सूखा पेड़ होता है और उसके आसपास झाड़ होता है, जैसे सूखे पेड़ का झाड़ होता है, उस टाइप उस टाइप की नसें इसमें दिखती हैं। ये देखिए लाल लाल सा दिख रहा है और नसें दिखती हैं जो फर्टाइल हुआ ही होता है अंडा उसमें, यानी आठ दस दिन में। और फिर उसके बाद अंडा काफ़ी लाल दिखने लगता है। अब ये देखिए ये बेकार अंडा था, तो कुछ अंडे इसमें फर्टाइल हैं, यानी तीन अंडे इसमें शायद ख़राब होंगे और बाकी चार अंडों में से ज़रूर उम्मीद है कि बच्चे निकलना चाहिए। तो जिसमें लाल लाल सा दिखता है दोस्तों, या लाल सा आपको दिखता है, तो पहले तो आपको हल्का सा, जैसे मैंने बताया, नसें नसें सी दिखेंगी जब शुरू में फर्टाइल होता है। फिर उसके बाद वो ठोस सा दिखने लगेगा जितना पुराना होता जाएगा लाल, और फिर आखिरी में तो काला सा अंडा दिखने लगेगा, लेकिन लाल लाल सा हर कुछ उसमें शेड आपको दिखेगा। तो वो होता है फर्टाइल होने की निशानी। और एक बिल्कुल पीला होता है अंडा जिसमें रोशनी इधर से उधर जा रही होती है, वो अंडा ख़राब हो गया होता है, उसमें से बच्चे नहीं निकलेंगे, तो फेंक देना चाहिए, आपके बर्ड्स का टाइम बचेगा। अब क्योंकि हम अंडे फर्टिलिटी का वीडियो नहीं बना रहे थे कि इनफर्टाइल और फर्टाइल अंडों वाला, अभी मैं दिखा रहा था इसकी progress. किसी दिन आपको करीब से दिखाऊंगा अंधेरे में ले जाके, ताकि बिल्कुल आपको साफ नज़र आए कि अंडे में कैसा दिखता है। तो अभी हमारा सब्जेक्ट था कि हम देखें इनकी progress, और मैंने दिखाई आपको कि ये है progress. अब देखिए पहली बार अंडे इनफर्टाइल हुए दोस्तों, और इस बार अंडे फर्टाइल हो गए। और पहली बार मैंने देखे नहीं थे अंडे चेक करके, लेकिन इस बार देखे हैं। अब पहली बार क्या कंडीशन थी पता नहीं, बच्चे निकल ही नहीं पाए हों, फर्टाइल हुए हों या नहीं हुए, लेकिन इस बार हमें कामयाबी की उम्मीद दिख रही है। और मैं पिछली बार वीडियो इसलिए नहीं बना पाया दोस्तों, मैंने सोचा था कि बच्चे निकल आएंगे तो बनाऊंगा, इसलिए मैं रुका हुआ था, लेकिन वो बच्चे ही नहीं निकले, तो फिर मैंने सोचा अब कैसे बनाऊं। फिर अब इसके दोबारा अंडे आ गए और फिर डिमांड भी आ रही थी कि बनाओ वीडियो, तो बना के दिखाना था। अगर ये फर्टाइल नहीं होते तो भी दिखाता दोस्तों मैं आपको। तो इसलिए अगर हम एक पेयर लाते हैं, मैं आपको ये भी बताऊं कि एक पेयर से क्या होता है दोस्तों कि एक पेयर तो एक ही है, उसने करी या नहीं करी ब्रीड, फिर आप इसकी नर बदल के लाइए या मादा बदल के लाइए, ऐसा कुछ आपको करना पड़ेगा। तो दुकान के बर्ड्स में ऐसा होता है कि ये कामयाब हो भी सकते हैं और नहीं भी हो सकते हैं। और ये नर अलग था, मादा अलग थी, और इसको हमने छोड़ दिया था, जोड़ा बना दिया था आपके सामने ही, और आपने देखा कि ये रिज़ल्ट है। तो फिर मिलते हैं दोस्तों एक अगले वीडियो में, इजाज़त दीजिए।